संजीव, शुरुआत आपसे ही करूँगा। जैसे मैंने कहा कि एक ट्रेंड सा बन गया है, जब भी आ, कोई भी सेशन संसद में शुरू होता है, शीतकालीन सत्र हो, मानसून सत्र हो, बजट सत्र हो, एक ट्रेंड बन गया है कि अब देश की राजनीतिक पार्टियों ने इसे विरोध हंगामे का अड्डा बना दिया है। एक बार फिर देश की संसद में एक नया सेशन शुरू हो रहा है और इस इन सेशन का मतलब होता था जो देश की सरकार हो यहां पर अपने विधेयक पेश करें, देश की नीतियों को पेश करें, उन पर एक सार्थक बहस हो। क्या उम्मीद लग रही है? वही विरोध, वही हंगामा, और वो कौन कौन से मुद्दे होंगे? संजीव।
रवि, जैसा आपने कहा, सैद्धांतिक तौर पर होता यही है कि विधायी कार्य जितने भी हो सके निष्पादित किए जाएं जब भी संसद का सत्र लगता है। winter session एक लंबी अवधि के बाद लगता है, मानसून सत्र के बाद लगता है। जाहिर है बहुत से विधायी कार्य सामने आ जाते हैं और 16 बिल जो नामित किए गए हैं सरकार के द्वारा उसे पारित किया जाना है दोनों सदनों में। और बहुत से ऐसे विषय हैं जो कि कल सर्वदलीय जो बैठक हुई थी उसमें आए थे चर्चा में, उन पर बहस होनी है। लेकिन अमूमन ये देखा जाता है, और ये केवल इस सरकार की ही बात नहीं है, पिछली सरकार और उसके पहले भी देखा गया है कि जो सदन के बाहर होता है राजनीतिक घटनाक्रम, उसकी धमक आपको संसद सत्र के दौरान दिखाई सुनाई पड़ती है और उसी क्रम में कहीं ना कहीं वो सदन में हंगामा और नारेबाजी और वॉकआउट ये तमाम चीज़ें हो जाती हैं। अब पिछली दफ़ा जब मानसून सत्र लगा था तो हमें याद है कि लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद एक डी स्पिरिटेड कह सकते हैं सत्ता पक्ष था और उसे लग रहा था कि हम तो 400 की बात कर रहे थे, ये कहाँ से हमें बहुमत के भी लाले पड़ गए। तो उस मिजाज के साथ सत्ता पक्ष था और बड़े ही अपबीट मूड में आ, मुझे दिखाई पड़ रहे थे विपक्ष वाले। लेकिन इस बार जब हम लोग विंटर सत्र के लिए आए हैं तो बड़ा स्पष्ट है कि इस बार जो अपबीट मूड है वो हरियाणा इलेक्शंस और महाराष्ट्र के चुनाव को लेकर के और उनके नतीजों को लेकर के भारतीय जनता पार्टी और एनडीए कैंप का है। वहीं दूसरी तरफ बावजूद इसके कि झारखंड के रूप में एक फेस सेवर मिला है विपक्ष को, लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि जो मुख्य विपक्ष है congress, वो अपने आप को बहुत निस्तेज पा रही है आज की तारीख में। उसके परफॉर्मेंसेज, चाहे वो जम्मू कश्मीर का मसला हो या फिर वो मसला हो महाराष्ट्र का, और बहुत ज़्यादा बहुत बढ़िया झारखंड में भी नहीं कहा जा सकता है, उससे बेहतर जेएमएम का। तो कुल मिलाकर ऐसा लगता है कि मुख्य विपक्ष ही थोड़ी निस्तेज है और ऐसे में जाहिर है कि उसका असर हमको संसद सत्र में दिखाई पड़ेगा। जब सत्ता पक्ष बहुत ज़बरदस्त चार्ज मूड में रहता है तो वो कैसे संसद में बिल पास कराता है, उसकी बानगी आप पहले भी देख चुके हैं। इसके अलावा जो विवादास्पद मुद्दे हैं वो कल भी उठे थे और संभवतः वो पहले दिन से उठने शुरू हो जाएंगे। जो अडानी रिश्वत का कथित मसला है उसको लेकर के विपक्ष चाहता है कि आप इसे बाद में नहीं, पहले ही दिन शुरुआत में ही इसे चर्चा में लाइए, क्योंकि इससे देश की साख जुड़ी हुई है। एक वैलिड पॉइंट उनकी तरफ से हो सकता है, लेकिन सरकार को ये लगता है कि हम सभी विषयों पर चर्चा के लिए तैयार हैं और इसीलिए ये प्रायोरिटी तय करने का जो मसला है इस पर ना अटकिए, हम बहुत सी विषयों पर चर्चा कर सकते हैं। किरण रिजिजू यही कह रहे थे कि तमाम विषय चर्चा के लिए आएंगे, विषय चाहे वो मणिपुर का हो या फिर दिल्ली में जो प्रदूषण है इसको लेकर के भी congress के कई सांसद संजीदा है और वो इस मसले को उठाना चाहते हैं। प्रश्न यहाँ पर यह है कि क्या सचमुच जो चुनाव से पहले और चुनाव जब होने वाले होते हैं किसी सत्र के बाद, उसमें लोगों का ध्यान विधायी कार्यों पर होता है या फिर उस सत्र के बाद जो होने वाले हैं चुनाव उस पर होता है। देखिए, जब winter session की हम बात कर रहे हैं तो winter session के तुरंत बाद दिल्ली के चुनाव होंगे और आप देखेंगे कि आम आदमी पार्टी, congress और भारतीय जनता पार्टी कैसे एक दूसरे पर हमलावर उन मुद्दों को लेकर के होंगे जो दिल्ली के चुनाव में बहुत ज़्यादा प्रभावी होंगे। दरअसल कहानी यही हो गई है आमतौर पर सत्रों की, जिसमें कि उन विषयों को ज़्यादा प्रमुखता दी जाती है जो कि विवादित होते हैं और जिसमें अपना अपना पक्ष रखने का अवसर मिलता है। खास तौर पर हमने राम गोपाल जी को कल सुना, जो वो सर्वदलीय बैठक में आए थे और उन्होंने जब ये पूछा गया उनसे कि ये संभल में जो हो रहा है, पत्थर चलाए जा रहे हैं, पुलिस भी अटैक कर रही है और प्रदर्शनकारियों को खदेड़ रही है, प्रदर्शनकारी पत्थर चला रहे हैं, तो उन्होंने कहा पत्थर क्या चलाएंगे नहीं, अगर पत्थर चल रहे हैं तो वो अगर जिस तरह से हाई हैंडेडनेस चुनाव के दौरान पुलिस दिखा रही थी तो क्या वो पत्थर नहीं चलेगा। तो अगर इस तरह का मिजाज है रवि, तो बहुत आसानी से समझा जा सकता है कि ये जो बीस दिसंबर तक का, ये जो इक्कीस दिसंबर तक का सेशन है, ये बहुत आसान तो बिल्कुल नहीं रहने वाला है। अब देखना यह है कि धैर्य कितना दोनों पक्ष अपना पाते हैं और कितना विधायी कार्य चर्चा के बाद निकलता है, क्योंकि विधायी कार्यों को निकालने का एक तरीका अब ये हो गया है कि आप हंगामा करते रहिए, दू, दूसरे हाफ में सरकार अपने बिल पास कराती चली जाती है, उसमें चर्चा नहीं होता है, तो फिर वो जो एक प्रासंगिकता रहती है कि भाई संसद सत्र में तो चर्चा के बाद बिल पास होने चाहिए, लेकिन वो चर्चा होता ही नहीं है। अब देखना यह है कि दोनों पक्षों का धैर्य इस बार कैसा रहता है और क्या चर्चा के साथ बिल पास होते हैं। जी।
ठीक है, राजीव रंजन की तरफ मैं रुख करता हूं। राजीव, संसद से तो इस देश के आम लोग उम्मीद नहीं कर सकते हैं कि वहां पे सार्थक बहस हो, लेकिन हम अपने दर्शकों को वादा दिला रहे हैं आपके विश्लेषण के साथ कि उम्मीद करते हैं कि सार्थक बहस करें।